हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से A_R STUDY पे। दोस्तों हम लोग Subjective Question Answer start कर चुके हैं, यह दूसरा वीडियो है। चलिए आज का पहला सवाल देखते हैं। पहला है, अवतल दर्पण के दो उपयोगों को लिखना है हमें। यह बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, बहुत बार पूछा जाता है अवतल दर्पण का उपयोग, ऑब्जेक्टिव में भी पूछा जाता है और सब्जेक्टिव में भी। तो इसका जवाब होगा कि अवतल दर्पण के निम्न उपयोग हैं। सबसे पहला, गाड़ियों के हेडलाइट में अवतल दर्पण का प्रयोग होता है। दूसरा, हजामती दर्पण यानी दाढ़ी बनाने वाले दर्पण में भी अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। दूसरा है, डॉक्टरों के द्वारा भी अवतल दर्पण यानी डॉक्टरी दर्पण में भी अवतल दर्पण का प्रयोग होता है, जैसे कि दांत में और कान के जांच में डॉक्टर के द्वारा प्रयोग किया जाता है। चलिए पहला सवाल कंप्लीट हो गया, बहुत महत्वपूर्ण था। अब दूसरा देखिए, दूसरा सवाल है, किसी चालक का प्रतिरोध किन बातों पर निर्भर करता है, बताना है हमें। तो इसका आंसर होगा कि किसी चालक का प्रतिरोध जो है वो निम्नलिखित बात पर निर्भर करता है। पहला है चालक की लंबाई पर, यानी कि चालक की लंबाई अगर बढ़ा देंगे तो प्रतिरोध जो है वो घट जाता है। दूसरा है चालक की मोटाई पर, यानी प्रतिरोध जो है वो चालक पदार्थ की मोटाई पर भी निर्भर करता है। दूसरा है चालक, तीसरा है चालक की प्रकृति पर, यानी कि कॉपर है या सिल्वर है, इन सब की प्रकृति पर भी चालक का प्रतिरोध निर्भर करता है। तीसरा भी मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है, पोषण की परिभाषा देना है हमें। तो आंसर होगा कि पोषण वह प्रक्रिया या वह विधि है जिसके द्वारा जीव अपना भोजन प्राप्त करते हैं। पोषण दो प्रकार का होता है, स्वपोषण और परपोषण, ठीक है। चौथा प्रश्न है, एमीटर एवं वोल्ट मीटर के उपयोगों को लिखें। बहुत महत्वपूर्ण है, ऑब्जेक्टिव में भी पूछा जाता है। एमीटर का उपयोग विद्युत धारा मापने में किया जाता है, ठीक है। विद्युत धारा मापने में एमीटर का प्रयोग करते हैं। यह हमेशा श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। लेकिन वोल्ट मीटर का उपयोग दोस्त हम लोग विभवांतर मापने में करते हैं। विभव के अंतर को विभवांतर कहते हैं, ठीक है ना। और यह हमेशा समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। चलिए ये दोनों जो है आपको सब ऑब्जेक्टिव में ऐसे पूछेगा कि वोल्ट मीटर को परिपथ में किस क्रम में जोड़ा जाता है, तो समांतर क्रम में, और एमीटर को श्रेणी क्रम में। ये भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। आज का हमारा अंतिम प्रश्न है पांचवा, ओजोन परत के क्षय का कारण लिखें। तो देखिए ओजोन परत के क्षय का मुख्य कारण है वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड यानी CO2 तथा कार्बन मोनोऑक्साइड CO gas की वृद्धि, ठीक है। इन दोनों गैस के वृद्धि के कारण ही ओजोन परत का क्षय होता है। दोस्तों अगर आपको ऑब्जेक्टिव देखना है तो आप प्लेलिस्ट में जा कर के देख सकते हैं, और मैं सब्जेक्टिव का भी प्लेलिस्ट बना दूंगा। अभी दो वीडियो मैंने डाला है, आप जा कर के देख सकते हैं। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।